हेलो फ्रेंड्स, Neelam recipe Vishwakarma में आप लोगों का स्वागत है। तो चलिए हम एक और नई रेसिपी के साथ हाजिर हैं। तो ये मैंने आज रोटी की रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो प्लीज़ अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। और कमेंट में ज़रूर बताइए कि मेरी वीडियो आप लोग को कैसी लगती है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने ले ली है चार रोटी, जो कि मेरी बची हुई चार रोटी है। तो चलिए आज इसका ही हम कुछ बनाने वाले हैं टेस्टी सा नाश्ता। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है कढ़ाई और इसको हमने गैस पे रख लिया है। इसमें डालेंगे हम पानी और पानी को हम गर्म होने देंगे। तो ये हमने पानी डाल दिया। अभी इसको गर्म होने देंगे और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे नमक। तो पानी मेरा कम था तो मैंने और बढ़ा लिया। आपको जितना पानी अपने हिसाब से बनाना रहेगा उतना आप डाल सकते हो। तो ये मैं नमक डाल दे रही हूँ अपने स्वाद अनुसार। तो ये मेरा नमक डाल के हो चुका। अब चलिए इसको गर्म होने देती हूँ ऐसे ही तब तक। तो हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं तब तक। तो ये मैंने रोटी को तोड़ के ले लिया है। ये देखिए, ये मैंने चार रोटी थी उसको तोड़ के ले लिया है। आप इसको मिक्सी जार में डाल के पीस भी सकते हो, पर मैं यहाँ बिना पीसे हुए बना रही हूँ ऐसे ही। तो ये हो गया। अब ये देखिए हमारा पानी उबल रहा है। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा रवा, जो कि हमने आधा कप ले लिया है रवा। इससे आप कटोरी से माप ले सकते हो, ग्लास से भी माप ले सकते हो। तो ये मैंने इसको डाल दिया। अब इसको हम थोड़ा सा पका लेंगे। रवा बहुत जल्दी पक जाता है इसको, तो हमें पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस एक मिनट ही लगेगा, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा। तो चलिए इसको हम पका लेते हैं, आपको पका के दिखाते हैं। तो ये हमारा रवा पक चुका है, क्योंकि हमारा पानी उबल रहा था तो इसको टाइम नहीं लगा है ये पकाने में। तो ये चला चला के देखिए, अब हल्का हल्का दाना दाना दिख रहा है, पहले ही ज़्यादा था। तो ये हमारा रवा हो चुका है। अब चलिए इसमें हम डालेंगे अपनी रोटी।
तो इसमें उबाल बहुत आ रहा है। तो ये देख सकते हो, रवा बहुत अच्छे से पक चुका है, इसमें अब दानेदार नहीं दिख रहा है। तो अब रोटी हम डाल लेते हैं जो हमने तोड़ करके लिया है, इसको इसमें डाल के ले लेंगे। अब इसको हम ऐसे ही पकाएंगे। दो से चार मिनट जितना लगता है उतना हमें इसको पका के लेना है। जैसे हम हलवा बनाते हैं सेम वैसे ही हमें इसको बना लेना है। तो इसको अब हम बना के दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए हमारा हलवा के जैसे हो चुका है और अभी ये इतना गीला लग रहा है, लेकिन उतारने के बाद ये और भी पानी सोखता है, तो उसका टेंशन नहीं है कि गीला हो जाएगा। तो अब हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे तेल। तो आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ मैं राई का ही खाती हूँ, तो राई का ही डाल रही हूँ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इसमें। तो ये मैंने तेल डाल दिया है। अब इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर दूँगी तेल में। और मिक्स करने के बाद ये देखिए, तो चलिए हमने इसको अच्छी तरह से तेल को मिक्स कर लिया है और गैस को भी बंद कर लिया है हमने। अब ऐसे हम फैला के रख देंगे इसको ठंडा होने के लिए। आप चाहो तो दूसरे बर्तन में भी निकाल सकते हो। तो ये मेरा ठंडा हो चुका है, तो मैं इस बर्तन में निकाल ली हूँ। तो ये निकाल के हो गया। अब चलिए कुछ सब्जियाँ इसमें डाल लेते हैं। आप कोई भी सब्ज़ी इसमें डाल सकते हो अपने स्वाद अनुसार। तो ये मैं लहसुन कूट के ली हूँ, उसको डाल दी हूँ। और इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी हरी धनिया, ये मैंने काट कर के ले लिया है। और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा शिमला मिर्च। आप अपनी पसंद से सब्ज़ी डाल सकते हो। और इसमें हम डालेंगे ये पत्ता गोभी, ये हमारा पत्ता गोभी हो गया। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कांदा, ये भी हो गया। अब इसमें हम डाल लेते हैं, ये मैंने थोड़ी सी सूखी मिर्ची काट करके लिया है और थोड़ी सी हरी मिर्च काट के लिए है। हम दोनों काट करके इसमें लिए हैं थोड़ा थोड़ा, और इसको डाल देंगे। और ये हमारा हो गया। अब इसमें थोड़ा सा मसाला डाल देंगे। तो ये मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और मिर्ची तो हमने काट के डाला है तो कोई ज़रूरत है नहीं। और थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल रहे हैं इसमें। तो ये हमारा गरम मसाला हो चुका। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला। तो ये मैंने चाट मसाला इसमें डाल लिया है।
ज़रूरी नहीं कि चाट मसाला रहे तो ही। और नमक हमने पानी में डाला है तो आप अपने स्वाद अनुसार डाल लेना, अगर कम रहेगा तो। अगर नहीं कम रहेगा तो आप ऐसे ही इसको, अब इसको आटा हम बना लेंगे मिक्स करके। और अगर आपको रोटी के जैसे बनाना है तो थोड़ा सा गेहूँ का आटा भी मिक्स कर सकते हो, पर मैं रोटी के जैसे नहीं, इसमें दो आइडियाज़ लगा सकते हो, पर मैं एक ही बता रही हूँ आपको। तो ये मेरा गूंद के हो चुका है, ऊपर से मैं तेल लगा रही हूँ ताकि हमें बनाने में आसानी रहे। तो तब तक तेल गर्म होने के लिए रख देती हूँ, ये गैस पे मैंने चढ़ा दिया है। और अब हम लोई बना बना के अपना बना लेते हैं, जो रेसिपी बना रहे हैं ये नाश्ता। तो ये मैं आलू की टिक्की बोल रही हूँ, आप जो भी बोल सकते हो। तो आप इसमें क्या बोलने वाले हो, इसका क्या नाम रखने वाले हो, कमेंट में ज़रूर बताना। तो ये देखिए मैंने हाथ से इसकी टिक्की बना लिया है। अगर आपको इसको बेल के बनाना है तो थोड़ा सा इसमें गेहूं का आटा मिक्स करके और रोटी के जैसे बना के और किसी चीज़ से कटिंग करके भी बना सकते हो, पर मैं वो नहीं कर रही हूँ, बस हाथ से ही अपने ये बना रही हूँ टिक्की। तो चलिए मैं टिक्की बना के आपको पूरा दिखाती हूँ। तो अब हम पूरी टिक्की बना के आपको दिखा लेते हैं। तो फिर से ऐसे गोल गोल करना है हमें और इसको जो मन वो शेप आप दे सकते हो। तो ये हमने देखिए बना के ले लिया है इतना, ये रोटी की टिक्की। अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो ये मेरा तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके टिक्की डाल लेंगे और इसको हमें लो फ्लेम पे नहीं, मीडियम पे ही हमें इसको फ्राई करना है। तो ये मैं इसमें डाल के ले ले रही हूँ, जितना आएगा उतना। और इसको हम ऐसे ही उलट पलट के सेक लेंगे। आप किसी कलछी की मदद से या चम्मच से किसी भी चीज़ से इसको पलट सकते हो। ये टूटने वाला नहीं है, बहुत आसानी से बनने वाली रेसिपी है। तो ये हमने इसको पलट के ले लिया। अभी थोड़ा नीचे कच्चा है तो हम थोड़ी देर में अब पलटी करते हैं इसको, तब तक ऐसे ही पकने दे रहे हैं। तो ये देखिए मैंने इसको उलट पलट करके अच्छे से सेक लिया है। ये हमारी रोटी टिक्की सेक के हो चुकी है। अब इसको हम निकाल के ले लेते हैं। ये देखिए, और ये बहुत ही क्रिस्पी भी बनी है क्योंकि हमने इसमें रवा डाला है और रोटी है, तो ये नाश्ता हमारा बहुत ही टेस्टी भी है और क्रिस्पी है। तो ये हम चलिए हम निकाल लेते हैं और फिर वैसे ही हम इसको तल लेंगे।
तो ऐसे ही हम बनाते जाएंगे और तलते जाएंगे और तलने के बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए मैंने बना के ले लिया है रोटी की टिक्की। अब इसको हम प्लेट में रख लेते हैं। तो चलिए इसको हम रख के दिखाते हैं। तो ये देखिए हमारी रोटी टिक्की रेडी हो चुकी है और ये कोई भी चटनी के साथ आप खा सकते हो, टोमेटो सॉस या हरी चटनी, कोई भी चटनी बना सकते हो। और बहुत ही क्रिस्पी है ये। ये देखिए तोड़ने पे भी इसका कलर बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए।